कहा जाता है कि बाबा की नगरी में लोग जाते हैं अगर तकलीफ और कष्ट होता भी है तो उसे बयान नहीं करते हैं यही देखिए नजारा गांधी मैदान के पास का है कि लोग जो नेपाल से आये थे बाबा का दर्शन करके अब सब यो लोग लोट रहे हैं लेकिन यहाँ पर एक छोटा मोटा घर बना के रखा है गैस सेलेंडर है खाना बनाया जा रहा है कुछ लोग सबजी काट रहे हैं तो सबस्क्राइब करने के बाद बहुत अच्छा लगा बहुत बनिया लगा सुल्टान गन से जल उठाए बावाक धाम जाकर बावाक नगरी में जल दरपन किया उधर उधर से लटते बासकित नात गया राजगीर राजगीर जल चरहाए तप गये तपो बन गये तिरकुट पहार गये आपसी में लटते हुए अभी पटना वाकर खाना खाऊंगा इदर गांगा नेपाल में जनकपूर जिला है तरलाही ठना आए मलगवा घर हुठ चना निकले फेनेपाल से और बाबा ती नगरी में कब पहुंचे और फिर वहां से कब लोटे पुड़ी कहानी होचा की होचा है है भूद के निकले एक आरक हते आप वहां से शुपर थन क पहुंचे बावनगरी, अब वहां से राजगिर माहें घुमते भूमते यहां तक आज मंगर के पढ़ना है. यहां आराम करें के खानपी नहीं कहांगे फिर यहां से चल देंगे, नेपाल के नेपाल के लिए. कई सालों से जा रहे हैं आप बावा जीनेगें? बावा जा बुझे ना कि कम से कम 45-46 से रूपते हैं? मतलाब यह तरह से उसको जक्षन मना है? यहां से कमी बेसी समान किल लेते हैं, यहां एक बार यहां खाना काके गरि खुले गा साथ बजे, एक बार सुद्शन साबेर, बोडर पर चल दाएगा हमको भूऊ हां मलगवा पूडर पर बन याज़ा चल दया है बबाब बहुत दिन्टे हमको यह लगा हो गया बारा खेप कि यहां मतलब कुछ पानी के दिकत होता है तो पानी के दिकत होता है तो पानी के सुभीता करा दीजिए हर एक साल हमगा सरलाही जिला के गड़ी यहां दस गोव बिसको और एक साल आता है हर एक साल हता है यहां आराम करेंगे थोड़ी स्वापो निकल जाएगा आठवाज को निकल जाएंगे अगर कश्ट भी होता है तो अदमी पताता दर्शाता नहीं ए देखे बबाबा को नगरी में कोट न होगा तो बाबा मतलब किसे जाने काड़ तो हो बें करेगा कोड़ र तो मिधान अपन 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 धर्मशलद कोने को बड़ी दूश्वारी होती है पानी की समसिया की समसिया है आपको परिशानी होई कहां घर है नेपाल सभ लोग बता हैं कि दुश्वारी दिक्कत होती है पानी को लिए होता है इस लिए है और नहीं है दूसरा समस्य नहीं कौन जिला घर है नेपाल में नेपाली साल निगरी से बहुत तो लेखेंगे रढ हैं नहीं किये हैं पाने के सुभी सुभान्हें हैं तॉडो हूंट करें दोश को सुभी है लग लग में सफाई करें बला के खटो बोग सफाई करती सरक डगर बर बेमारी नहोते ही हैं मांग करी तो आपने सुना जो अधिकतर लोग है बाबा की नगरी से लोटे हैं ये नेपाल के हैं और उनका कहना है कि हम लोग पटना में थोड़ी देर के लिए रुखते हैं आराम समस्या इनकी शिकायत और सरकार से गुजारिश भी है कि पानी की विवस्था कर दी जाए साब सुत्रा पानी का इंतिजाम हो और सबसे ज़्यादा जरूरी सोचाले का इंतिजाम हो इस उमीद पे हैं ये कि अगली साल अगले बार जब हम फिर बाबा की नगरी को जाएं या लोटे हैं तो हमें वो सारी सुबधाएं सरकार मोहिया कराएगी आपने सुना कि अधिकतर महिलाएं हैं जो ये कह रही है कि हमारे पास सबसे बड़ी समस्या इसी बात की है कि सोचाले की दिक्कत है सोचाले नहीं है गाधी मैदान के आसपास हाला कि इटोईलेट तो बना कर कि रख दिया गया है नुइस फोनेशन के माध्यम से ही आपने देखा था लेकिन उसे चालू नहीं किया गया नगर निगम के लोगों की नजर इन भक्तों पर जरूर पड़ती होगी ये लोग आते हैं और कहते हैं कि हम लोग पटना घूमना चाहते हैं बाबा कर दर्शन कर कर दी जाए कि हम जब यहां रुके थोड़ी दिर के लिए दो चार पांच घंटे के लिए तो राजधानी पटना की अच्छी यादें ले करके जाए आशार उमीद है कि सरकार तक अगर निस फोनेशन की ये बात पहुँच रही होगी तो वह जरूर इस पर ध्यान दे कि य ये लोग जो भक्त लोटते हैं वो उस इंतिजार में है कि कम से कम पानी बेहतर हो साब सुत्रा पानी मिल जाए और शौचाले का इंतिजाम हो ताके राजधानी पटना से दुआएं दे करके सरकार को जाएं और इसी आशा के साथ इन लोगों ने बात की कि सरकार के सामने ज किस तरह खुले आसमान के नीचे ये लोग खाना बना रहे हैं और सबसे बड़ी समस्या थी पानी की और सहचाले की तो सरकार से यही गुहार ये लोग लगा रहे हैं कि अगली बार जब हम लोग दर्शन के लिए लोटे तो पटना का जो प्रशासन है जो सरकार है वो ऐसा इंतिजाम करें कि हम उन्हें दुआएं दे करके अपने अपने घरों को लोट जाएं लगतार अपडेट के लिए आप जूर रहे हमारे साथ नमस्कार